धक धक करने लगा हमरा जियरा डरने हैं तुमको सनम।
दोस्तों नमस्कार, आज हम बात कर रहे हैं Anuradha पौडवाल का। जी हाँ, भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में बहुत ही बेहतरीन सुरीली आवाज़ के जादूगर Anuradha पौडवाल का दुख भरी कहानी का। जी हाँ, Anuradha पौडवाल का ज़िंदगी कैसे बर्बाद कर दिया लता मंगेशकर और उनकी बहन आशा भोसले ने, इस कहानी को आज इसी कड़ी में हम जोड़ करके आपको दिखलाने जा रहे हैं।
मजबूर इतना ज़्यादा कि इश्क दा लग यारो।
Anuradha पौडवाल बहुत ही साधारण परिवार में जन्मी और पली बढ़ी, पर इनकी शादी हुई एक music कंपोजर अरुण पौडवाल से, और यहीं से इनकी ज़िंदगी का जो लाइन था वो चेंज हो गया। उसके बाद ये गायकी में अपना कदम रखी और लता मंगेशकर की आवाज़ों को सुन सुन कर ये गाना शुरू कर दी। ये कोई प्रोफेशनल गायिका नहीं थी, कहीं इनसे उनको इन्होंने कहीं रियाज नहीं किया था, किसी से इन्होंने सीखा नहीं था, लेकिन लता मंगेशकर को ये अपना गुरु मानती थी और उनके गानों को सुन सुन करके ये बहुत ही बेहतरीन गायिका बन गई। शादी के बाद इनके बच्चे हुए, लेकिन दुख कहते हैं ना कि किसी को बजा कह के नहीं आता है। इसके बाद इनके बेटे की मौत हो जाती है और एक बेटी रहती है कविता पौडवाल। जी हाँ, इनका कविता पौडवाल ही अब एक सहारा है और इनका पति का भी अचानक मृत्यु हो जाती है। कहा जाता है कि इनके पति की मृत्यु में फिल्म इंडस्ट्री के बड़े बड़े हस्ती लोग का नाम है, शामिल है, लेकिन आज तक ये राज राज ही रह गया। आखिर इनके पति की मौत कैसे हुई ये आज तक किसी ने सुलझा नहीं पाया। जब ये गाती थी तो इनके सामने लता मंगेशकर और इनकी बहन लता मंगेशकर की बहन आशा भोसले इनके समकक्ष ही नज़र आते थे। इन दोनों से कहीं कम आवाज़ इनकी नहीं थी। इनकी मखमली आवाज़ का सबसे बड़ा खासियत ये भी था कि ये फीस उन लोगों से हाफ लेती थी और गाना गाती थी। तो जब इनका नाम ऊपर चढ़ने लगा, जब ये सुर्खियाँ बटोरने लगी, तो लता मंगेशकर और उनके बहन आशा भोसले को ये बात नागवारा गुजरा और एक बार इनके पति को पूरे भरी महफिल में बेइज्जत करके निकाल दिया गया। वो इतने डिप्रेशन में रहे कि बाद में उनको काफ़ी कठिनाई का सामना करना पड़ा और एक एक्सीडेंट में उनकी मृत्यु हो गई और मृत्यु का कारण आज तक पता नहीं चला, लेकिन लोगों का कहना है कि इस मृत्यु में इन्हीं लोगों का हाथ है। इस घटना से भी ये काफ़ी टूट चुकी थी। इसके बाद इन्होंने फैसला किया कि वो सिर्फ T-Series के लिए ही गाएंगी और T-Series के गाने की वजह से इनको फिल्म बहुत सारे जगहों पर काम मिलना काफ़ी।
सूरज देव भेल भीन सा
फिर इनका नाम गुलशन कुमार के साथ जुड़ा, लेकिन ये खुशी भी ज़्यादा दिन तक नहीं चल सकी और गुलशन कुमार की निर्मम हत्या कर दी जाती है और पुनः अनुराधा पौडवाल अकेली रह जाती हैं और दुखों का पहाड़ जो था इनके ऊपर बढ़ता चला जाता है। Anuradha पौडवाल का कैरियर लगभग बर्बाद हो गया, बाद में ये विक्षिप्त हो गई।
सुख केवल शिव जी तुम्हारे।
फिर इन्होंने अपने आप को संभाला और ये फिल्म इंडस्ट्री के गानों से वो अपने आप को दूरी बना ली और ये अब भजन गाने लगी और भक्ति गीतों को ही गाने लगी, ओनली फॉर T-Series. उसके बाद किसी भी कंपनी के लिए गाना नहीं गाई और अपने आप को सीमित कर ली और सिर्फ सरकारी प्रोग्राम में या फिर ऐसा प्रोग्राम में जहाँ पर सिर्फ भजन गायकी का ही प्रोग्राम हो, सिर्फ अब वहीं जाती हैं। बाकी सभी जगह से इन्होंने अलविदा कर दिया और अपने आप को सेपरेट कर लिया। जब भी गाती थीं तो लता और आशा से कम कहीं नहीं नज़र आई। इनको तीन बार फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला, लेकिन यहीं से इनकी जो इनकी जो खुशी थी लोगों को बर्दाश्त नहीं हुई और यहीं से इनका बर्बादी का कारण शुरू हो गया।
जाने जिगर जाने मन मुझको है ते
दोस्तों, घर हो या बड़े-बड़े फिल्म इंडस्ट्री, सभी जगह जो है ना खींचातानी का चलता है और सभी जगह राजनीति जो है ना वो बहुत ज़्यादा चलता है और इसी राजनीति का शिकार हो गई अनुराधा पौडवाल। दोस्तों, आपको अनुराधा पौडवाल की ये कहानी कैसी लगी? अनुराधा पौडवाल का कौन सा गीत आपको सबसे ज़्यादा पसंद है? कृपया करके कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएंगे। और दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। वीडियो में समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम जाने मन जुदा हम करें।